स्वागत है आपका इंग्लिश लिटरेचर CASTLE चैनल पे। आज हम Umberto Eco की बात करेंगे। कौन थे ये? इनका जन्म हुआ था 5 जनवरी 1932 में एलेसेंड्रिया पियडमंट इटली में। ये सेमियोटिशियन, एसेइस्ट, philosopher और लिटरेरी critic और साथ में novelist रह चुके हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ टोरिन में ये पढ़ते थे, वहाँ पे इन्होंने मिडिवल फिलोसफी और लिटरेचर की पढ़ाई करी। ये सेमियोटिक्स की के प्रोफेसर रह चुके हैं बोलोग्ना यूनिवर्सिटी में। इसके बारे में समझेंगे आगे। कुछ खास कॉन्ट्रीब्यूशंस में इनके आता है aesthetic of Thomas Aquinas, art and beauty in the Middle Ages, the limits of interpretation, interpretation and over interpretation, the search for the perfect language और एक्सपीरियंसेस इन ट्रांसलेशन। बात करते हैं एक और मेजर वर्क के एक्सपीरियंसेस इन ट्रांसलेशन। इनका कहना था कि ट्रांसलेशन का मतलब खाली दो लैंग्वेजेस का कंपैरिजन नहीं है, बल्कि उसका इंटरप्रिटेशन है टेक्स्ट में। ये जब शिफ्ट करते हैं हम किसी को दूसरी लैंग्वेज के अंदर, तो हम उसको कल्चर वाइज भी शिफ्ट करें। जब अगर आप किसी चीज़ को तमिल से हिंदी में आप शिफ्ट कर रहे हैं, तो हम एक तमिल का जोक है कि ये तो हिंदी हो गया। अब हिंदी में अगर कोई हिंदी भाषी आदमी है तो उसको ये जोक समझ में नहीं आएगा कि क्या होता है कि ये तो हिंदी हो गया। ये बहुत फनी जोक है तमिलियन के लिए, लेकिन किसी हिंदी भाषी के लिए नहीं है। तो इसलिए किसी चीज़ को आप चेंज करना चाहते हैं भाषा में, तो खाली भाषा को शब्द वाइज चेंज करना ही काफ़ी नहीं है, आपको उसको कल्चर वाइज चेंज करना पड़ेगा, व्यवहार के वाइज, उस, उस माहौल में क्या कल्चर है, क्या जोक्स है स्थानीय, उस हिसाब से आपको चेंज करना पड़ेगा। अब बात करते हैं सेमियोटिक्स की। सेमियोटिक्स के बारे में इनका कहना था कि क्या होता है और किस तरह से इसकी रेफरेंस है। वो एक स्कूल है, एक इंटरडिसिप्लिनरी नेटवर्क है जो कि स्टडी करता है इंसानों को, क्योंकि इंसान ही है जो इशारे बनाते हैं, और ये इशारे खाली बोलने वाले इशारे नहीं हैं, जो हाथों से करे जाते हैं, आंखों से करे जाते हैं, बॉडी लैंग्वेज के अंदर आते हैं। इसको हम ट्रैफिक सिग्नल्स टाइप भी कह सकते हैं। बोलने वाले चीज़ें तो है ही, इसके अलावा जो चीज़ें आती हैं वो सेमियोटिक्स के अंदर आते हैं। अब इंटरप्रिटेशन जब हम करते हैं, मतलब मतलब निकालते हैं, तो सेमियोटिकल, सेमेटिक हो सकती है या क्रिटिकल हो सकती है। मतलब किसी को काम करने के हिसाब से या उसका क्रिटिकल इंटरप्रिटेशन भी हो सकता है। क्रिटिकल में आएगा कि उनका कहना था कि लिटरेरी टेक्स्ट जो है वो मीनिंग के अंदर हो सकते हैं, ना कि उसको अलग अलग मीनिंग में निकाला जाए। जैसे कि ओपन मीनिंग हो सकता है, जो बिल्कुल क्लियरली दिखे। उसके बाद इंटरनली डायनामिक हो सकता है मतलब किसी चीज़ का जो मीनिंग है, वो थोड़ा सा बदलाव के साथ आ सकता है कि मतलब वो चेंज होता रहता है। और फिर आता है साइकोलॉजिकल जिसका मीनिंग और भी ज़्यादा गहरा हो जाएगा। तो किसी भी साइन का, जो कि हम सेमियोटिक की बात कर रहे हैं, जिसके बारे में हमने पिछले वाले वीडियो स्ट्रक्चरलिज्म वाले में भी समझा, उन्हीं साइंस की बात हो रही है कि जो निशान है, जो संदेश हैं, उनका अलग तरीके से मीनिंग हो सकता है। ये था छोटा सा एक तरीका। आज के लिए इतना ही। Thanks.